दोस्तों अमेजिंग इलेक्ट्रिक fact को सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकन दबाएं और ऑल का बटन चुनें ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। स्वागत है आपका अमेजिंग इलेक्ट्रिक fact चैनल पे। आज मैं बताऊंगा आपको कि coast guard coast guard जो है उसका रिक्वायरमेंट आया हुआ है आ, हमारी इंडियन नेवी की तरफ से। तो इसको देख लेते हैं कैसे फॉर्म भरा जाएगा और क्या-क्या इसमें एक्सपेक्टेशन है नेवी की तरफ से। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, गूगल क्रोम को खोलेंगे, उसके बाद इस पर सरकारी रिजल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे, ठीक है, सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम। उसके बाद ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के बाद हमें यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखेगा, एक result, admit card, latest job, ठीक है। तो इसमें लेटेस्ट जॉब से रिलेटेड बात है, तो हमें सबसे पहले लेटेस्ट जॉब जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो, coast guard navik जीडी, ठीक है, ये दूसरा महीना 2020 ऑनलाइन फॉर्म ये दिखा लिखा हुआ है। तो ऐसे इस पर आप देख लो ध्यान से, इसी फॉर्म को हमें देखना है। तो आप इसको देख लीजिए, ये अपना यही फॉर्म है, इसको अपना भरना है। देखते हैं हम आगे। तो सबसे पहले इस पर दोस्तों क्लिक करेंगे। अब आगे हम बढ़ेंगे। इसमें सबसे पहले देख लेते हैं 4 जनवरी का पोस्ट आया हुआ है और इसमें ऑल कैटेगरी के लिए, चाहे वो जनरल हो, ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, किसी के लिए कोई पेमेंट नहीं है। सभी लोग पेमेंट कुछ भी नहीं करना है किसी को भी। और इसका लास्ट डेट जो है वो है 2 फरवरी 2020 और 26 जनवरी से आप इस फॉर्म को भर सकते हो, ठीक है। एग्ज़ाम डेट है जो वो मार्च 2020 में सिक्योर्ड है और एडमिट कार्ड जो है 15 जनवरी, जो आपका 15 से 20 फरवरी के बीच में एडमिट कार्ड आपको मिल पाएगा, ठीक है। और उसके बाद इसकी अगली रिक्वायरमेंट देखें तो सबसे मेन बात इसमें आपकी एज जो है 18 से 22 के ही बीच में होनी चाहिए, यानी उसके ही मध्य होनी चाहिए। अगर आपकी एज एक आठ उन्नीस सौ अंठानवे से इकतीस सात दो हज़ार दो के बीच में है तभी ये आप फॉर्म फिल कर सकते हो। यानी अगर आपका 1 अगस्त से पहले के जन्मतिथि है उन्नीस सौ अंठानवे के, तो आप नहीं भर सकते इस फॉर्म को। और इकतीस सात यानी इकतीस जुलाई 2002 के बाद की है तो भी आप इस फॉर्म को नहीं फिल कर सकते हो। और उसके बाद बात करें इसकी एलिजिबिलिटी की, तो टेन प्लस टू होना चाहिए विथ आपका 50% कम से कम इसमें मार्क्स होने चाहिए और फिजिक्स एंड मैथ्स इसमें कंपलसरी है, ये दोनों सब्जेक्ट होने चाहिए, ठीक है। हाइट जो है वो आपका एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर मिनिमम होना चाहिए किसी मैन के लिए। और रनिंग जो है 1.6 किलोमीटर कंप्लीट करना है टोटल सात मिनट में। और इसमें पुशअप जो है वो है बीस बीस, दस टाइम है, यानी दस ठो करना है। और उठक बैठक जो है वो बीस ठो है। तो इस तरीके से इन सभी चीज़ों को हमने हमने जाना। और उसके बाद अगर बात करें पोस्ट का तो इसमें जनरल के लिए 113 पोस्ट है और ओबीसी के लिए 75 और इकोनॉमिकली वीक के लिए इसमें 26 पोस्ट है और एससी के लिए 33 और एसटी के लिए 13 और टोटल जो पोस्ट है 260 पोस्ट है। एग्ज़ाम सेंटर की बात करें तो दोस्तों पूरे इंडिया में सिर्फ पाँच एग्ज़ाम सेंटर बनाए गए हैं, वाराणसी, नोएडा, कोलकाता, भोपाल, जोधपुर। तो इन सभी में आप चाहो तो अप्लाई कर सकते हो इस फॉर्म को, ठीक है। अगर आप ये सब एलिजिबिलिटी रखते हो तो आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद अब नीचे चलें तो लिंक जो एक्टिवेट होगा वो 26 जनवरी 2020 से होगा। और आप इसकी फुल नोटिफिकेशन जो है इस इस पर डाउनलोड नोटिफिकेशन पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाके इसके बारे में पूरी जानकारी आप ले सकते हो। कोई भी प्रॉब्लम हो आप कमेंट करके पूछ सकते हो दोस्तों। इसमें सब जो भी डॉक्यूमेंट है नॉर्मल आप चाहो तो अपने स्मार्टफोन से ये फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। इसमें कोई फॉर्म फीस नहीं है और ज़्यादा हार्ड नहीं होता है फॉर्म, आराम से आप भर सकते हो। बस ये ध्यान रखना कि कोई गलती ना हो। तो आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जिनकी भी एज लिमिट इतनी है, क्राइटेरिया में वो आते हैं तो उनको शेयर ज़रूर करें और वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करने। इन फ्यूचर कोई भी अगर रिक्वायरमेंट आता है तो आपको सबसे पहले इस चैनल में मिलेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद हमारे साथ बने के लिए। अपना अपना ध्यान रखिएगा, हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। Take care, good.